दोस्तों हमारा ये ब्रह्मान इतना विशाल और इतना रहश्माई है और इसी रहश्माई ब्रह्माई के बारे में जाननी की जिग्यासा हमें अंत्रिस तक लेके गए और इसी ब्रह्मान में छुपे हुए है अनेको हजारो रहस्य तो आएए आज इन्ही में से एक रहस्य के बारे में बात करते हैं तो क्या आप जानते हैं कि अगर स्पेस को पूरी तईके से हवे से भर दिया जाए तो क्या होगा तो आएए आज जानते हैं इसी के बारे में आज की हमारी इस वीडियो में तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं क्या आप जानते हैं कि आप कितने भी कोशिस कर ले कितने भी साइंस का यूज कर ले पर आप प्राक्टिकली कभी भी एक परफेक्ट वैक्यूम क्रियेट नहीं कर सकते यानि कि आप कभी भी एक ऐसा स्पेस नहीं बना सकते जहां कोई भी मैटर यानि पधार्त या पार्टिकल्स नहीं हो और यही वज़ा है कि विज्ञानिक भी फार्शल वैक्यूम या फ्री स्पेस जैसे चीजों को ही प्राक्टिकली डिसकस करते हैं बात की जाए आउटर स्पेस यानि ब्राय अन्प्रिक्ष की तो यह सच में एक हाई क्वैलिटी वैक्यूम ज़रू है पर इधर भी बेहत कम मात्रा में हाइडरोजन एंड हिलियम पार्टिकल्स एलेक्ट्रोमागनेटिक रडियेशन्स मागनेटिक फिल्ड्स और नूट्र आउटर स्पेस में ओल्मोस्ट एयर यानि हावा है ही नहीं क्योंकि जिसकी वज़य से ये एक हार्ड वैक्यूम भी का जाता है पर अब ज़रा सोचिए और दिमाग लगाए कि आखिर क्या होगा अगर पृत्यू के वायू मंडल में यानि अट्मोस्फियर में अंत्रिक्ष कि समस्या बिल्कुल कम हो जाएगी और स्पेस में घूमना बेहत आसान हो जाएगा हलाकि रेडियेशन सोलार विंड से बचने के लिए हो सकता है कि हमें सूट्स की जरूरत पड़े पर इतना जरूर है कि स्पेस मिशन के लिए ऑक्सिजन सप्लाई की समस्या लगबग खत्म हो जाएगी और साथ ही स्पेस कोलोनाईजेशन भी पॉसिबल हो पाएगा यानि आप एक प्लाइनर्ट से दूसरे प्लाइनर्ट या चंद्रमा पर आसानी से जा सकेंगे और साथ ही हमारे स्पेस रिलेटेट सान्टिफिक रिसर्च की स्पीड भी भर जाएगी है ना ये का लोडिसी अच्छी खबर थी जिसके बारे में आपने सायद सोचा भी होगा पर असली चेहरा और सच तो अब आपके सामने आने वाला है अंत्रिक्ष कर देगा आपको बहरा सबसे पहले स्पेस में हो रहे कई तरह से फेनोमेना लाइक सूपर नोवा एक्सप्रोजन्स एस् वाही क्यों ना हो एक्जांपल के तौर पर अगर आप सन यानी सुर्य को एक एप्रोप्रियल डिस्टेंस पर पर भी होंगे तो आपको 290 डेसिमल जितनी लाउड साउंड सुनाई देगी जो आपको बड़ी आसानी से बहरा कर सकती है अगर आप पृत्वी पर खड़े हैं और स्पेस में एयर हैं तो आपको ओन एवरेज 125 डेसेबल्स लाउड साउंड सुनाई देगी जो आपके हर पल परिशान करती रहेगी सभी ग्रह को सभी ग्रह हो जाएंगे नस्ट बुरी ख़बर ये भी होगी कि एयर होने की वज़से आउटर स्पेस में फ्रिक्शन एर जैसे चीजे आम हो जाएंगी जिनके प्रभाव भयानक सावीत हो सकते हैं सबसे पहले तो फ्रिक्शन की वज़से स्पेस में हमारी स्पीड काफी लिमिटेड हो जाएगी क्योंकि अगर हम हायर स्पीड पर ट्रैवल कर करने लजाएंगे तो एयर और फ्रिक्शन की वज़ लगबक 18.5 माइल्स पर सेकेंड है तो इतनी जादा है कि फ्रिक्शन की वज़े से ये भी जलना शुरू कर सकती है एयर रजिस्टन की वज़े से सभी प्लैट्स के ऑर्बिटल स्पीड लगा तक कम होने लगेगी जिसका परिणाम ये होगा कि सभी प्लैट्स अपने अपन आउटर स्पेस की ही समस्या हो सकती है पर फिर्ट्री पर रहते हुए भी हमें कोई रहत नहीं होगी क्योंकि ग्रैविटी की वज़े से स्पेस में मौझूद एयर मॉल्क्यूस पिर्ट्री की तरफ एट्रेक्ट होने लगेगे जो इतनी जादा मात्रा में होंगे कि इनका हार और दबाव हम हैंडल ही नहीं कर पाएंगे और हमाई बॉड़ी अस्वानी से इस दबाव की कारण फूटने लगेगी आउटर स्पेस में एयर होनी की वज़े से अब ये वैक्यूम बिल्किल भी नहीं रहेगा क्योंकि हर तरफ एयर मॉल्क्यूस और अदर पर्टिकल् अट्रेक्शन की वज़े से ये आपस में एक जेगे इकठा होना शुरू कर देंगी इसकी वज़े से एक हूद मास्क्रीट होने लगेगा जो सायथ किसी स्टार या गैलेक्टी को ही जन्प दे दे सबसे भैंकर महाविनाज भी संभव है फिजिक्स के नियमों की मुताबिक जब पार्टिकल्स आपस में अट्रेक्शन करना शुरू करते हैं तो ये एक स्पेरिकल शेप फॉर्म करने की कोज़िश करते हैं यानि फाइनली ये एक बबल में कनवर्ट हो जाते हैं ठीक इसी तरह आउटर स्पेंस में मौजू सभी मास्क अब्जेक्ट चाहे वो प्लै मैटर आपस में इंट्रेक्ट करते हुए एक जगे पर एकठा होना शुरू कर देंगे जो किसे भी मैसे ब्लैक वोल की तरह नजर आएगा हाला कि ऐसा होने में बेहत जंबा समय जरूर लगेगा तो ब्लैक वोल फॉर्मिशन की सम्हावनाद जरूर होगी जो सब कुछ खत् परिणाम से जो मोटे तोर पर हमें नजर आएंगे अगर आउटर स्पेस को एसे भर दिया जाए फिलहल खैर मनाईए कि आउटर स्पेस एक हाई क्वालिटी वैक्यूम है वरना अगर इसमें भी आइट्मोस्पेर की तरह हवा मौजूर होती तो परिणाम किसी भयंकर और मह विनाथ से कम नहीं होता